नमस्कार दोस्तों, SafetyExpert चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज का टॉपिक है fall arrester and polyamide rope. इसमें हम लोग देखने वाले हैं fall arrester और polyamide rope कहाँ यूज होता है और क्यों यूज होता है। तो इसमें हम लोग बुलेट पॉइंट देखेंगे, what is fall arrester, दूसरा है where is use fall arrester, तीसरा है वाई यूज fall arrester, चौथा है fall arrester पार्ट्स के नेम देखेंगे। आगे देखेंगे what is polyamide rope, where is use polyamide rope and why use polyamide rope, ये हम लोग देखने वाले। तो पहले देखेंगे what is fall arrester. Fall arrester kya hai? यह एक ऐसा उपकरण है वह उस आदमी की जान बचाता है, आदमी को गिरने से बचाता है, पकड़ लेता है। दूसरा है where is use fall arrester, कहाँ इस्तेमाल करते हैं। ऊंचाई पे जहाँ काम होता है, बिल्डिंग के आउटर साइड में या डक्ट में fall arrester का उपयोग किया जाता है। फॉर एग्जांपल टावर क्रेन पे ऑपरेटर चढ़ते समय fall arrester की जरूरत है। आरएसपी गंडोला में काम करते समय, स्पाइडर पे काम करते समय, आउटर साइड में बालकनी में प्लम्बिंग का वर्क जब होता है वहाँ भी fall arrester की ज़रूरत होती है। ऊंचाई पे काम कर रहे हो तो fall arrester की ज़रूरत होती है, इतना अपने को ध्यान रखने का है। आगे देखेंगे why use fall arrester. Fall arrester use क्यों करते हैं? ऊंचाई पर काम करते समय प्लेटफॉर्म दुर्घटनावश टूट गया, यदि कोई व्यक्ति अपना संतुलन खो देता है या किसी अन्य चीज के कारण गिर जाती है तो fall arrester के कारण मनुष्य गिरने से बच जाता है, मनुष्य कैच हो जाता है। fall arrester जब यूज होता है तो मनुष्य गिरने के चांसेस नहीं रहते हैं, इसलिए fall arrester का इस्तेमाल होता है। तो चलो आगे देखेंगे fall arrester के पार्ट्स के नेम क्या है, fall arrester के पार्ट कौन कौन से है। पहला है डी क्लैंप, दूसरा है rope grab, तीसरा है हुक, चौथा है लॉक अरेंजमेंट। ये सब fall arrester के पार्ट है। डी क्लैम्प रहता है उसमें हम लोग सेफ्टी बेल्ट एंकरिंग करते हैं, rope grab रहता है उसमें रोप जाता है। तो चलो आगे देखेंगे पांचवा, what is polyamide rope. Polyamide rope क्या है? Polyamide rope fall arrester को पकड़कर ही काम करती है। fall arrester और polyamide rope दोनों एक साथ काम करते हैं। Polyamide rope का उपयोग fall arrester के साथ किया जाता है। fall arrester यह polyamide rope को ही फिक्स रहता है या लगाते हैं।
चलो आगे देखेंगे, where is use polyamide rope. Polyamide rope कहाँ इस्तेमाल होता है? जैसे कि पहले हमने देखा, fall arrester जहाँ इस्तेमाल होता है बिल्डिंग के आउटर साइड में और डक्ट में, ऊंचाई पे जहाँ भी काम कर रहे हैं वहाँ polyamide rope का उपयोग होता है। बिल्डिंग के ऊपर से polyamide rope नीचे छोड़ते हैं और उसको ही fall arrestor लगा हुआ रहता है। तो आगे देखेंगे, why use polyamide rope. Polyamide rope हम लोग क्यों इस्तेमाल करते हैं? Polyamide rope स्ट्रॉन्गेस्ट रहता है, हाई स्ट्रेंथ रहती है, एब्रेशन रेसिस्टेंट रहते हैं, हाई ब्रेकिंग स्ट्रेंथ रहती है, लोड कैपेसिटी उसकी ज़्यादा रहती है, इसलिए polyamide rope ही ऊंचाई पे अपने को इस्तेमाल करना है। तो आपको ये इमेज दिख रहा है, ये है आरएसपी गंडोला। यहाँ चिपिंग का, पेंटिंग का गंडोला में से काम कर रहे हैं। ऊपर से दो लाइन दिख रहे हैं, वो है polyamide rope, और इधर बीच में जो लाल जैकेट पहना हुआ आदमी है उसने polyamide rope को जो fall arrestor लगाया है उसको सेफ्टी बेल्ट एंकरिंग किया है। इस तरीके से टावर क्रेन पे भी जाते समय ऊपर से रोप छोड़ दिया जाता है, बीच में ऑपरेटर fall arrester को एंकरिंग करके ऊपर चला जाता है। ये देखो ऐसा रहता है, ऊपर से रोप आता है और इसको fall arrester लगा रहता है। लेफ्ट बाजू में डी क्लैम्प दिख रहा है, उसमें सेफ्टी बेल्ट एंकरिंग करके हम लोग काम करते हैं। ये fall arrester ऊपर नीचे जाने का मूवमेंट है, जब ऊपर जाता है तो हाथ से उठा के ऊपर लेने का है, और जब नीचे आता है तो अपने आप वो अपने लोड की वजह से लॉक होता है और उसकी वजह से आदमी की जान बचती है। तो चलो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करो। जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।